नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों बिल्कुल शुरुआत से Zero leval से angreji padhna likhna और बोलना kaise sikhe, इसके लिए आज का यह क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस क्लास में हैशटैग 8 क्लास में मैं आपको दोस्तों कहीं पर भी फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, व्हाट्सअप हो, कहीं पर भी यदि आप मैसेज करना चाहते हैं और आपके दिमाग में हिंदी में आ रहा है, आपके दिमाग में हिंदी में कोई भी सेंटेंस आ रहा है और आप चाह रहे हैं कि उसको english में हम तुरंत convert करके और मैसेज कर दें बिल्कुल आसान तरीके से, तो आज के क्लास दोस्तों आपके लिए वरदान साबित होने वाला है, क्योंकि इस क्लास में मैं वो सब कुछ सिखाऊंगा जो आपको मैसेज करने के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। या कोई भी हिंदी में नाम लिखा हो, किसी जगह का नाम लिखा हो, किसी व्यक्ति का नाम लिखा हो, तो उसको आप देखते ही english में कैसे convert कर देंगे, translate कर देंगे, ये आज की इस क्लास में मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से सिखाने वाला हूँ। तो यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए हुए यहाँ से हम लोग एक एक शब्दों को खूब आराम से समझते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर लिखा है किशन। क्या लिखा है? किशन। तो क में छोटी ई की मात्रा लगा है। क्या लगा है? क में दोस्तों छोटी ई की मात्रा लगा है, यानी क में यही मात्रा ना लगा है, छोटी ई की मात्रा। तो क का english हम लोग के लिखेंगे और छोटी ई का मात्रा लगा है, यानी आई से ई होता है। क्या होता है? आई से ई, तो के आई लिखेंगे हम लोग। क्या लिखेंगे? के आई, ठीक है। तो की का हो गया, यहाँ पे तालव्य श है तो इसका हो जाएगा एस एच और ए लगाएंगे और फिर न का एन लिख देंगे तो क्या हो जाएगा? किशन, ठीक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे लिखा है विजय। क्या लिखा है? विजय। तो देखिए वी का लिखेंगे भी आई से वी हो जाएगा, ज का जे ए और य का वाई। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझिए दोस्तों, ये जो छोटी ई है, यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे दोस्तों, ये जो छोटी ई है इसका english आई है, है ना, और इसका मात्रा ये है। इसके पीछे मैं बहुत सारे क्लासेज करा दिया हूँ जिसमें मैं बिल्कुल आसान तरीके से और सब हैशटैग 7 तक मैं समझाया हूँ। यदि वो क्लास नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देख लीजिएगा, और आज के क्लास ज़रूर देखिए, क्योंकि इसमें बड़े-बड़े नामों को, हाँ दोस्तों आप नीचे देखेंगे बहुत सारे बड़े-बड़े नामों को भी मैं आसान तरीके से आपको यहाँ पे convert करना यानी translate करना मैं सिखाने वाला हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा है हिमालय, क्या लिखा है? हिमालय। तो ही का हो जाएगा एच आई, एच आई से ही, माँ का हो जाएगा एम ए से माँ, ल का हो जाएगा एल ए और य का हो जाएगा वाई। अब यहाँ पे देखिए हिमालय का वाई ए, यहाँ पे ए बहुत जगह ऐसे देखेंगे english में ऐसे लिखा हुआ रहता है H I M A L A Y A, last में ए लगा हुआ रहता है। तो ए क्यों लगता है, ठीक ना। जैसे मैं इसके पिछले क्लास में बताया था, जैसे रामायण लिखा हुआ था, हिंदी में लिखा हुआ था रामायण, और इसका english जब लिखा जाता है तो आर ए एम ए वाई ए और एन ए होता है। हाँ दोस्तों, रामायणा लिखा जाता है english में, महाभारत Hindi में लिखा हुआ रहता है और उसका महाभारता लिखा जाता है, ठीक ना। ऐसे कर्ण लिखा हुआ रहता है, कर्ण, ऐसे कर्ण, तो हम लोग के ए आर एन ए लास्ट में ए लगता है, जबकि आकार नहीं है, Hindi में आकार नहीं है, लास्ट में आ की मात्रा नहीं है, फिर भी ए लगता है। क्यों लगता है, ये चीज़ थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं। दोस्तों मैं पिछले क्लास में भी इसका थोड़ा बहुत चर्चा किया था, यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से बताने वाला हूँ। आपको एक ही चीज़ दिमाग में रखना है, एक ही चीज़ ध्यान में रखना है, क्या कि बहुत सारे ऐसे नाम हैं कि प्रोनाउंसिएशन पर डिपेंड करता है। जैसे हिमालय, हिमालय कैसे पढ़ते हैं हम लोग, हिमालय, य, य पूरा यहाँ पे प्रोनाउंस हो रहा है, इसलिए यहाँ पे वाई के बाद, वाई के बाद ए लगाते हैं हम लोग लास्ट में। अब आप बोलेंगे कि सर बहुत सारे ऐसे नाम है जैसे दिवाकर लिखा है, तो इसको बोल कर देखिए, दिवाकर, दिवाकर, कर, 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 दिवाकर, ऐसे नहीं हम लोग पढ़ते हैं। तो इसका english हम लोग क्या लिखेंगे, दिवाकर का दी का लिखेंगे डी आई, वा का लिखेंगे डब्ल्यू ए, क का लिखेंगे के ए और र का आर, तो दिवाकर ही लिखेंगे। लेकिन जैसे रामायण है, रामायण, महाभारत, हिमालय, तो अधिकांश ये सब शब्द जो है ना दोस्तों संस्कृत, ऐसे तो सभी जितने Hindi है ये सब बहुत सारे भाषाएं संस्कृत से उत्पन्न हुआ है, लेकिन ये सब कुछ कुछ नाम है, आपको समझ कर रखना है कि लास्ट में ये लगेगा। चलिए, और बहुत सारे में नहीं लगता है, कुछ कुछ होता है, मैं धीरे धीरे बहुत सारे क्लासेस कराऊंगा, वहाँ पे क्लियर करा दूंगा। जैसे यहाँ पे आपको मिला हिमालय, ऐसे और भी बहुत सारे शब्द मिलेंगे, खूब ध्यान से दोस्तों देखते चलिए। जी देखिए यहाँ पे लिखा है शिवालय, शिवालय, तो शिवालय में भी आप कर सकते हैं, जैसे एस एच आई से सी, वा का हो जाएगा भी ए, ल का हो जाएगा एल ए और य का वाई ए आप लिख सकते हैं। तो एक चीज़ आप तो ये दिमाग में रख सकते हैं कि लास्ट में यदि य आ रहा है, लास्ट में य आ रहा है, तब हम लोग यहाँ पे ए लगा सकते हैं बहुत सारे ऐसे नामों में, जैसे शिवालय हो गया, हिमालय हो गया, लेकिन वो किसी जगह का नाम हो या किसी व्यक्ति का नाम हो या किसी वस्तु का नाम हो, ये चीज़ आप जरूर ध्यान में रखिएगा। ऐसे बोलचाल की भाषा में जो हम लोग कुछ भी बोलते हैं उसका उसमें नहीं, किसी जगह का नाम हो, किसी, अ, व्यक्ति का नाम हो या किसी वस्तु का नाम हो। जैसे अभिनय, अभिनय तो वाई ए नहीं लगाएंगे। अभिनय क्या है, नहीं किसी जगह का नाम है, नहीं किसी, अ, वस्तु का नाम है। अभिनय क्या एक्टिंग है, कोई नहीं कहता ये अभिनय कर रहा है, ठीक है ना, अभिनय कर रहा है। तो वहाँ पे अभिनय यदि लिखा रहता है Hindi में ऐसे अभि, अभिनय, तो अभिनय का ए बी एच आई अभिनय, तो एन ए वाई ही हम लोग लिखते, वाई ए नहीं लिखते, ठीक ना। जैसे यहाँ पे लिखा निरामय, तो निरामय, तो यहाँ पे N I R A M A Y ही लिखेंगे, वाई ए नहीं लगाएंगे। जैसे यहाँ पे था हिमालय था ऊपर, ऊपर आप देखे हैं था हिमालय था, चाहे शिवालय था, तो शिवालय क्या है, शिवालय भी जगह का नाम है, ठीक है ना, हिमालय भी एक पर्वत का नाम है। तो ये सब कुछ नामों में जैसे रामायण, रामायण क्या है, एक ग्रंथ का नाम है, महाभारत एक ग्रंथ का नाम है, तो उसमें ये लगता है स्पेशल, ये सब वर्ड है। और आप यूज ऑफ, यूज ऑफ आर्टिकल पढ़ेंगे ना तो पता लगेगा आपको, द रामायणा, द महाभारत, इस तरीके से हम लोग पढ़ते हैं, द लगाकर पढ़ते हैं, तो ये सब भी क्लियर होता है। दोस्तों मैं बिल्कुल बेसिक से आपको एक एक चीज़ सिखाने का मैं प्रयास कर रहा हूँ ताकि आप अच्छे से इंग्लिश पढ़ना लिखना बोलना सीख सकें। दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर रखिएगा ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको आगे मिलते रहे और आपका बेसिक कंप्लीट हो जाए। आप कभी भी पढ़े लिखे नहीं है फिर भी मेरे वीडियो के माध्यम से, मेरे चैनल के माध्यम से आप बेसिक कंप्लीट करके आगे आप आसानी से बहुत सारे चीज़ों को पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है दोस्तों चिराग, क्या लिखा है, चिराग। तो ची का लिखेंगे सी एच आई ची, रा का लिखेंगे आर ए रा, और ग का लिखेंगे जी, तो क्या हो जाएगा, चिराग। ठीक है, चिराग पासवान आप सुने होंगे नाम, एक नेता है। यहाँ पे देखिए लिखा बनिहारी, क्या लिखा है, बनिहारी। तो ब का लिखेंगे बी ए ब नी, तो एन आई से नी, बनी हारी, तो एच ए हा और आर आई से री। अच्छा लास्ट में बड़ी की मात्रा फिर भी हम लोग आई लगा रहे हैं, क्यों लगा रहे हैं ये जस्ट इसके अगले क्लास में मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके लिए दोस्तों आप इंतजार कीजिए, वीडियो आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है। जहाँ पे बड़ी की मात्रा रहता है फिर भी हम लोग आई लगाते हैं, क्यों लगाते हैं, कैसे लगाते हैं, ये सब कुछ आपका क्लियर मैं करा दूंगा। दोस्तों बिल्कुल नए तरीके से मैं ये सेशन स्टार्ट किया हूँ ताकि कुछ अलग तरीका से आपको मैं प्रैक्टिस कराऊं। जो दोस्त ऑलरेडी मेरे पिछले वीडियो देखे होंगे उनको पता होगा कि बहुत सारा इसमें नया चीज़ उनको मिल रहा होगा और उनका अच्छे से प्रैक्टिस भी हो रहा है। इसलिए दोस्तों वीडियो को खूब ध्यान से लास्ट तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखा है दोस्तों अखिल, क्या लिखा है, अखिल। तो अ का लिखेंगे ए, ख का लिखेंगे के एच अ, ख का हो गया और छोटी की मात्रा है तो आई लगा देंगे, अ खी ल। दोस्तों मैं barakhadi बहुत बार आपको पढ़ाया हूँ, बहुत बार मेरे चैनल पे barakhadi का वीडियो अपलोड हुआ है। तो आप डायरेक्ट barakhadi के भी इंग्लिश में जो barakhadi आपको यदि याद होगा तो डायरेक्ट barakhadi की भी सहायता से आप किसी भी नाम का आप आसानी से दोस्तों हिंदी टू इंग्लिश कन्वर्ट कर सकते हैं या किसी भी शब्द का, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिखा है विकट, तो आप व का barakhadi पढ़ेंगे व वा वी, तो भी आई से वी, क का के से क, के ए से का होता है। लेकिन यहाँ पे मैं बताया था कि क्यों क के क का इंग्लिश लिखने के बाद हम लोग ए लगाते हैं। मेरा पिछले क्लास आप नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देखिए उसको, क्योंकि हैशटैग 8 क्लास है, इसके पीछे ऑलरेडी मैं 7 क्लास करा दिया हूँ। हाँ दोस्तों, और उस 7 क्लास में मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों को, ये सब कहाँ पे ए लगेगा, नहीं लगेगा, कब लगेगा, कैसे लगेगा, सब कुछ मैं वहाँ पे एक्सप्लेन किया हूँ, ज़रूर उसको देखिए। barakhadi से स्टार्ट करके क्लास 1 से स्टार्ट करके मैं सब कुछ आपको सिखाया हूँ।
चलिए यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये लिखा है नारियल। क्या लिखा है? नारियल। तो ना का लिखेंगे एन ए ना री, तो आर आई नारी यल, तो वाई ए एल नारियल, ठीक है। बड़े बड़े नामों को दोस्तों तोड़कर भी आप आसानी से लिख सकते हैं, आपको दिक्कत हो रही है लिखने में तो, पढ़ने में तो, ठीक है। जैसे नारियल तो नारियल, शिवालय तो शिवालय, शिवा का कैसे लिख देंगे? S H I V A शिवालय, तो एल ए वाई ए, ऐसे शिवालय, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखा है सितारा। क्या लिखा है? सितारा। तो सी का लिखेंगे एस आई सी ता, तो टी ए से ता, रा तो आर ए से रा, ऐसे सितारा। क्या लिखेंगे english में? सितारा। निरामय, यहाँ पे लिखा है दोस्तों, बहुत सारे नाम है, खूब ध्यान से देखते चलिए, वीडियो को स्किप नहीं करना है। बीच बीच में मैं बहुत सारा चीज़ आपको सिखाने भी वाला हूँ, ठीक है, बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे है निरामय, तो निरामय तो एन आई से नी, रा तो आर ए निरामय, एम ए वाई निरामय, ठीक है। यहाँ पे लिखा है किसान। क्या लिखा है? किसान। तो के आई से की, सा तो एस ए से सा और एन से न, किसान, ठीक है, किसान। यहाँ पे देखिए लिखा है अमिताभ। क्या लिखा है? अमिताभ। तो अमिताभ तोड़ लीजिए, अमी लिखिए, अमी ए एम आई अमी, ताब तो टी एस ता और भ का बी एच, ठीक ना। आप आसान करने के लिए इसको दो पार्ट में तोड़ लीजिए, तीन पार्ट में तोड़ लीजिए। अधिकांश शब्द दो ही पार्ट में टूटते हैं। यहाँ पे दो पार्ट में तोड़कर दो पार्ट में जैसे टूटेगा छोटा हो जाएगा, क्योंकि इसके पिछले क्लास में मैं दो अक्षरों वाले बहुत सारे शब्दों को सिखाया था, इसीलिए मैं पहले दो अक्षर वाले शब्द को सिखा दे रहा हूँ ताकि बड़े-बड़े नामों को लिखने में आपको आसानी हो, पढ़ने में आसानी हो। तो अमिताभ, तो अमिताभ, ठीक ना। देखिए यहाँ पे लिखा है विनय। क्या लिखा है? विनय। तो भी आई से वी, न एन ए से न और य का वाई, क्या पढ़ देंगे इसको हम लोग? विनय, ठीक है, विनय हो गया। चलिए आगे देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है दोस्तों हिमाकत। क्या लिखा है? हिमाकत। तो ही, एच आई से ही, मा तो एम ए से मा, कत तो के ए से क और टी से त, हिमाकत। क्या पढ़ेंगे इसको हम लोग? हिमाकत। यहाँ पे लिखा अमित। अमित नाम है, किसी लड़का का नाम हो सकता है। तो ए से अ, मी, एम आई से मी और टी से त, अमित। दोस्तों यदि संभव हो तो पेन और कॉपी लेकर यदि बैठे हो तो लिख लिख कर प्रयास कीजिए, यदि संभव नहीं तो कमेंट बॉक्स में शब्दों को लिख लिख कर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि लिखना भी जरूरी होता है। केवल देखने से चीज़ें ज़्यादा समय तक दिमाग में नहीं रहता है, इसलिए लिखना भी नेसेसरी है। यहाँ पे लिखा है इतिहास। क्या लिखा है? इतिहास। तो ई का लिखेंगे आई, ठीक है, ती तो टी आई इति, हास तो एच ए हाँ और एस से स, इतिहास, ठीक है।
शिकार, क्या लिखा है? शिकार, तो एस एच आई लिखेंगे शी का, तो के एस का और र का आर, तो क्या हो जाएगा? शिकार। उसके बाद देखिए लिखा है यहाँ पे हरिहर, क्या लिखा है? हरिहर, तो ह का लिखेंगे एच ए ह री, तो आर आई हरी हर, तो एच ए आर। खूब ध्यान से एक एक अक्षरों को अलग अलग करके लिखने का प्रयास करेंगे तो कभी भी आपसे गलती नहीं होगा और हमेशा सही लिख पाएंगे, शुद्ध रूप से लिख पाएंगे। और जैसे जैसे आपका प्रैक्टिस बढ़ते जाएगा आप लगातार कोई भी शब्द को देखते ही पढ़ना लिखना सीख पाएंगे। लेकिन प्रैक्टिस करने के लिए पहले आपको एक एक अक्षरों पे ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए लिखा है शिकार, क्या लिखा है? शिकार, तो शी का लिखेंगे एस एच आई शी का, तो के एस का और र का आर, यहाँ पर र है तो आर, शिकार। हरिहर हो गया है। चलिए यहाँ पे देखिए लिखा है नितिन, क्या लिखा है? नितिन, ये वाला, तो नी का लिखेंगे एन आई, टी का लिखेंगे टी आई और फिर न का एन, ऐसे नितिन, ठीक है, नितिन हो गया। चलिए उसके बाद देखिए लिखा है वीरगंज, क्या लिखा है? वीरगंज। यहाँ पे बड़े नामों में देखेंगे तो वी का लिख लेंगे हम लोग वी आई वी, र का आर, वीर गंज। तो देखिए जी ए और यहाँ पे बिंदी लगाते एन लगाएंगे और ज का जे लिखेंगे, वीरगंज। दोस्तों अन की मात्रा वाला भी मैं सिखा दूंगा, आगे मैं बताऊंगा आपको। तो इसको हम लोग पढ़ेंगे क्या? वीरगंज। उसके बाद देखिए यहाँ पे निखिल, निखिल, तो नी का लिखेंगे एन आई से नी, खी, तो के एच आई से खी और ल का एल, निखिल। क्या लिखेंगे हम लोग? निखिल। र निवास, क्या लिखा है? र निवास, तो र का लिखेंगे आर ए, नी तो एन आई, वा तो भी ए और स का एस, र निवास। देखिए कितना आसान तरीके से आप इसको एक एक करके लिख पाएंगे। ऐसे डायरेक्ट लिखते हैं तो थोड़ी बहुत गलतियाँ की संभावना रहता है। चलिए यहाँ पे लिखा है किरण, क्या लिखा है? किरण, तो की का लिखेंगे के आई से की, र तो आर ए और अ है तो एन, तो क्या हो जाएगा? किरण। शिवालय, यहाँ पे क्या लिखा है दोस्तों? शिवालय, तो शी का लिखेंगे एस एच आई सी, वा तो भी ए वा, शिवा लय तो एल ए वाई ए, ऐसे शिवालय। शायद ऊपर मिला था, दो बार यहाँ पे टाइपिंग हो गया है दोस्तों, कोई बात नहीं, प्रैक्टिस हुआ आपका। चलिए यहाँ पे लिखा है हिसाब, क्या लिखा है? हिसाब, तो ही का लिखेंगे एच आई ही, सा तो एस ए सा और बी से ब, हिसाब। अगर लिखा रहता किताब, यहाँ पे हिंदी में लिखा रहता किताब, तो किताब आप कमेंट में लिखकर दोस्तों इसका इंग्लिश बताएंगे किताब का क्या होगा। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे शनिवार, क्या है? शनिवार, तो श का लिखेंगे एस एच ए श, नी तो एन आई शनि, वार तो भी ए आर, ऐसे शनिवार। ठीक है, चलिए आगे देखिए, यहाँ पे लिखा है विराट। क्या लिखा है? विराट। तो वी का लिखेंगे भी आई वी, रा का लिखेंगे आर ए और ट का लिखेंगे टी, तो क्या हो जाएगा? विराट। चित्रकार, क्या लिखा है? चित्रकार। तो ची का लिखेंगे सी एच आई ची, त्र तो टी आर ए चित्र, कार तो के ए आर, ऐसे चित्रकार। ठीक है, देखिए चित्र और कार दो पार्ट यहाँ पे जुटा है, दो ठो शब्द यहाँ पे मिला है, चित्र और कार। तो चित्र का C H I T R A चित्र, कार का के ए आर चित्रकार। ठीक है, विलास, यहाँ पे क्या लिखा है? विलास। तो भी आई से वी, ला तो एल एस से ला और एस से स, तो क्या हो जाएगा? विलास। ठीक है, उसके बाद देखिए लिखा है साइकिल। क्या लिखा है? साइकिल। तो सा का लिखेंगे एस ए और ई है तो एस ए आई साइकिल, तो के I L cycle. ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग इसको। अब साइकिल के बाद देखिए अभी नीचे शब्द है, बहुत सारा शब्द है। यहाँ पे देखिए लिखा है चिनाब। क्या लिखा है? चिनाब। तो ची का लिखेंगे सी एच आई ची, ना तो एन ए ना और ब का बी, तो क्या हो जाएगा? चिनाब। चिनाब के बाद देखिए यहाँ पे लिखा है दिनकर। क्या लिखा है? दिनकर। तो दी का लिखेंगे डी आई दी, न का एन दिन, कर तो के ए आर। अब आप बोलेंगे सर यहाँ पे एन के बाद ए नहीं लगा, तो इसीलिए दोस्तों मैं समझा रहा हूँ आपको कि शब्दों को तोड़ लीजिए, तोड़ने के बाद लिखेंगे तो सही होगा, ये गलत नहीं है, ये सही है, ऐसे ही आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बीच में ए नहीं लगेगा तब भी आपका हंड्रेड परसेंट सही होगा। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा विज्ञान। क्या लिखा है? विज्ञान। तो वी का लिखेंगे भी आई वी और ज्ञ का आप जी वाई भी लिख सकते हैं, जे एन भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जी वाई लिखेंगे, विज्ञ और आकार है यानी आ की मात्रा, तो विज्ञा और एन से न, विज्ञान। ठीक है, उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है किशमिश, किश तो के I S H किश और मिश का एम I S H. देखिए यहाँ पे एस एच के बाद ए नहीं लगा है, फिर भी आपका ये सही होगा क्योंकि बड़ा शब्द का यही रूल है। अब ये रूल आपको कहीं बुक में नहीं मिलने वाला है, मेरा द्वारा बनाया गया रूल है और हंड्रेड परसेंट लागू भी होता है, सही भी होता है कि आपको दो पार्ट में तोड़कर और उसका English लिखना है।
और सही आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं दोस्तों, यहाँ से देखिए यहाँ पे लिखा है विधान, क्या लिखा है? विधान। तो वी का लिखेंगे भी आई वी, धा का लिखेंगे डी एच ए धा, और न का एन, तो क्या हो जाएगा? विधान। सियासत, क्या लिखा है? सियासत। तो सी का लिखेंगे एस आई सी या तो वाई ए सिया सत, एस ए टी ऐसे सियासत, क्या हो जाएगा? सियासत। सचिन, यहाँ पे क्या लिखा है? सचिन, तो एस ए से स छी, तो सी एच आई से छी और एन से न, क्या हो जाएगा? सचिन। उसके बाद देखिए मिलावट, क्या लिखा है? मिलावट। तो मी का लिखेंगे एम आई मी, ला तो एल ए मिला, वट तो भी ए और टी ऐसे मिलावट, क्या लिखेंगे? मिलावट। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है निलय, क्या लिखा है? निलय। तो एन आई से नी, ल का एल ए और य का वाई, निलय, ठीक है, नाम है दोस्तों। उसके बाद देखिए लिखा है किसलय, क्या लिखा है? किसलय। तो के आई से की, एस ए से स, एल ए से ल और वाई ए, ठीक है ना, वाई ए लिख सकते हैं। किसलय एक बुक का भी नाम है किसलय, आपने कभी पढ़ा होगा देखा होगा, किसलय वाई ए आप लगा सकते हैं, किसलय, किसलय, ठीक है। चलिए नीचे और भी शब्द है, इसको हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा है कविता, क्या लिखा है? कविता। तो क का लिखेंगे के ए वी यानी भी आई से वी और ता का लिखेंगे टी ए, तो क्या हो जाएगा? कविता, ठीक है। गिरावट, क्या लिखेंगे? गिरावट। तो गी का लिखेंगे जी आई गी, रा तो आर ए से रा, वट तो भी ए और टी ऐसे, गिरावट, ठीक है, गिरावट हो गया। बिहार, क्या लिखा है? बिहार। तो बी का लिखेंगे बी आई से बी, हा तो एच ए से हा और आर से र, बिहार, क्या हो जाएगा? बिहार। निरामय, तो एन आई से नी, आर ए से रा, मैं तो एम ए वाई, निरामय, ठीक है। शिवान, क्या लिखा है? शिवान। तो एस आई से सी, वा तो भी ए से वा और एन से न, शिवान, ठीक है। अभिमान, क्या लिखा है? अभिमान। तो अभी तो ए बी एच आई अभी, मान, एम ए एन। तो बड़े शब्दों का सबसे आसान फॉर्मूला यही है कि दो पार्ट में तोड़ लीजिए और उसका english आप आसानी से एक साथ मिलाकर लिख सकते हैं और आपका सही होगा, थोड़ा भी कहीं से गलत ये नहीं होगा। दोस्तों मैं अब, अब आपको तीन ऐसा शब्द दूंगा जिसका english आपको कमेंट में खुद से लिखकर करना है और यदि आप सही करते हैं तो समझिए कि आपका प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हुआ है। बहुत सारे यहाँ पे मैं शब्दों का आपको प्रैक्टिस कराया हूँ। तो पहला शब्द है दोस्तों, पहला शब्द लिखेंगे नियम, यहाँ पे लिखेंगे नियम, ठीक है, इसका english आपको लिखना है। दूसरा शब्द है अनिल, क्या है? अ नी और ल ऐसे। और तीसरा शब्द है दोस्तों, तीसरा शब्द है रविदास, क्या है? रवि दा और स। ये तीन शब्दों का आप english लिखकर और कमेंट कीजिए। और दोस्तों ऐसे ही और भी वीडियो आप चाहते हैं कि आपको समय समय से मिलते रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन करके रखिए ताकि ऐसे ही और भी इंपॉर्टेंट आपको वीडियो मिलते रहे। तो दोस्तों आज की क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं या पुराने ही हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।